इसमें गणेजी का मुख आपकी ओर हो, कल सिक नियम लेना, शमी के ब्रक्च की पत्ति, जैसे ये बेलपत्र होता है, शिव को और गणेश को बेलपत्र, शमी पत्र समर्पित होता है, आपको कथा में बंदन किया था, 33 कोटी देवताओं को भले बेलपत्र नहीं चड़ेगा, पर 33 कोटी देवताओं को शमी पत्र चड़ता है, और उसमें एक गणेशी महाराज और एक बाबा भोले ना, इन दोनों को शमी समर्पित होता है, शमी पत्र समर्पित होता है, महाराज, कथा में पहले भी बंदन किया, आज फिर आपको, ये शिवलिंग है, समझ लेना जला रहारी है, ये चरण से जल नीचे गिरता है, शंकर जी का पूरा परिवार शिवलिंग के आसपास में है, शंकर जी की पाच लड़कियां, जो उपर से जल नीचे गिरा रही है, जया, विशारा, शामरिबारी, दो तली और देव, ये शंकर जी की पाच लड़कियां, जिनका नाम लेकर सोने से रातरी में निंद छी आती है। एक-एक बून जो उपर से गिरा रही है ये शिव की पाँच बेटी। जहां से जल नीचे गिरता है, शिवलिंग का जो जल नीचे जाता है, उसके राइट भाइट में गनेची कहस था। लेट भाग में कार्ती के कहस था। बीच में संतर जी की सबसे छोटी लड़की अशुक सुन्दरी कहस था। शिव महापुराण के कठा करती है और गनेच शरीत रपंश्रमन कर रहे हैं और कल से चतुर्थी लग रही है जिसके घर में संपदा की कमी पड़ती हो, बिमारियां जादा पहल रही हो, बहुत कश्ट हो महाराज, बहुत जादा दुखी हो महाराज, कोई काम नहीं बन रहा बहुत तकलीफ में हो, तो समी पत्र, समी की पत्ती, जहां गनेच जी का स्थान है, वहाँ पर पाच समी पत्र, पाच समर्पित करें, और संकर जी के उपर तीन समी पत्र समर्पित करें, बहुत ध्यान देना, पाच समी पत्र, तीन समी पत्र, शिवलिंग के उपर समर्पित करें एक शमीपत्र और महराजी गी का दिया जहां लिफ्ट भाग में आपने शमीपत्र रखा है मंदिर में ना दिया लगा कर बाहर की और जहां शमीपत्र रखा है उसके ठीक साइड में एक गी का दिया लगा दिया केवल गणेश चतुर्दी से लेकर अनंत चतुर्दशी तक गणेश पुराण करती है भगवान गणेश जी का मौर्धवज का मयूर्धवज गणेश का नाम लेकर जो ये दीप शमी पत्र चना देता है उसके घर से कभी रिती सिद्धी नहीं जाती बेभव प्रतिष्था नह झाल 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 झाल